हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel RJ Gyan classes में। तो ये आज का जो टॉपिक है वो है रेलवे में जो इंसेंटिव दिया जाता है, जिसको कि प्रोत्साहन योजना कहा जाता है, आज उसी टॉपिक पर हम लोग चर्चा करेंगे, incentive scheme. ठीक है, तो incentive scheme होता क्या है, कैसे मिलता है, क्यों मिलता है, उसका कैलकुलेशन क्या है, ठीक है, कौन से वर्कर्स को मिलता है, कौन से वर्कर्स को नहीं मिलता है, उसकी जो है क्या उसका मिसयूज है, क्या उसका बेनिफिट है, ये सारे जो विषय हैं उस पर हम लोग डिस्कशन करेंगे। और इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो आपको बताया जाएगा कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन इसमें आ सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि CLW incentive शुरू करते हैं। कुछ क्वेश्चन Group Incentive का भी इसमें डाला गया है, ताकि कहीं कहीं वर्कशॉप में, जैसे तिरुपति वर्कशॉप है, मानचेश्वर वर्कशॉप है, जो साउथ सेंट्रल रेलवे में रायनपाड़ू वर्कशॉप है, जो आरसीएफ है, रेल कोच फैक्ट्री है, इन सभी वर्कशॉप में Group Incentive है। और अन्य जगह जैसे लालागुड़ा वर्कशॉप है या गोरखपुर वर्कशॉप है या जमालपुर वर्कशॉप है या बहुत सारे वर्कशॉप हैं, उन सब में CLW incentive है, पैटर्न का इस्तेमाल किया जाता है, उसी से के हिसाब से पेमेंट किया जाता है। तो CLW incentive इसका जो फुल फॉर्म होता है वो है चितरंजन लोकोमोटिव वर्कशॉप पैटर्न का इंसेंटिव है। और दूसरा जो है उसको तिरुपति पैटर्न इंसेंटिव भी कहा जा सकता है और Group Incentive भी कहा जा सकता है। तो सबसे पहले हम लोग CLW पर चलते चर्चा करते हैं। CLW जो पैटर्न इंसेंटिव है वो क्या है। सबसे पहले जो ये CLW incentive scheme है वो चितरंजन में स्टार्ट की गई, ये 1954 में। ठीक है, जब रेल को ऐसा लगा, रेलवे में जो ऑफिसर्स थे उनको ऐसा लगा कि काम और हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन वर्कर्स तो कम है, तो कैसे उसी वर्कशॉप में उतने ही मशीन से और ज़्यादा काम करवाया जाए। तो इस पर इन्होंने विचार करके एक इंसेंटिव सिस्टम लाया कि यदि कोई काम जो है 80 आवर्स का कोई काम है, 80 आवर्स का, ठीक है, तो 8 घंटे एक एम्प्लाई काम करता है, तो इसको काम करने के लिए एक एम्प्लाई को 10 दिन का टाइम लगेगा। ये इंसेंटिव का जो बेसिक है वो आपको बता रहे हैं कि एक वर्कर 8 घंटे औसतन काम करता है तो उसको 80 घंटे के काम को ख़त्म करने के लिए 10 दिन का समय लगेगा। यानी कि जिस मशीन पर बैठ के वो काम कर रहा है उस मशीन को वो 10 दिन व्यस्त रखेगा। यदि वो काम 60 डेज़ में करवाना है, ठीक है, यदि इस काम को 60 डेज़ में करवाना है तो और जो है 10 दिन के बाद भी आपको टाइम देना होगा, और वही उस काम को 10 दिन के अंदर करवाना है तो क्या करेंगे, ओवर टाइम करवाएंगे। ऐसा हो सकता है ओवर टाइम। और ओवर टाइम क्या होता है, डबल होता है रेलवे में। जो रेलवे नहीं, कोई भी लिमिटेड कंपनी है, रिकॉग्नाइज्ड अगर कंपनी है जिसमें अगर ओवर टाइम लेते हैं तो डबल दिया जाता है। एक घंटे यदि ओवर टाइम कराते हैं तो डबल 2 घंटे का पैसा देना होता है।
तो उन्होंने कहा कि क्यों ना इनको ये बोला जाए कि थोड़ा फास्ट काम करो, लेकिन फास्ट काम बोलने से तो कोई करेगा नहीं, जब तक किसी तरह का बेनिफिट होगा नहीं जब तक कोई करेगा नहीं। तो इसलिए उन्होंने कहा कि फास्ट काम करोगे तो ज़्यादा पैसा देंगे, लेकिन ज़्यादा पैसा कोई जेब से तो ऑफिसर नहीं दे सकता है। तो रेलवे में एक प्रयोग किया गया CLW Chittaranjan locomotive workshop में 1954 में ऐसा करके कराया गया, दिया गया पैसा। उस समय कैश पैसा दिया जाता था, वर्क उस समय सैलरी जो है कैश दिया जाता था। तो जिन्होंने अच्छा काम किया और समय से पहले काम कर दिया, ठीक है, तो उनको कैश के रूप में कुछ पैसे दिए गए। तो ये उस समय का जो ये प्रयोग था, उस जो सफल माना गया, अच्छा माना गया और धीरे धीरे पूरे वर्कशॉप में ये इंसेंटिव पैटर्न लागू किया गया और ऑफिशियली कर दिया गया, पेपर के हिसाब से कर दिया गया, सबका रूल बना दिया गया। और ऐसा कब हुआ? 1958 में, ठीक है। तो इंसेंटिव इस तरह से था। चलिए एक एक पॉइंट ध्यान से समझिएगा, पॉइंट का जो लाइन लिखा हुआ है वहाँ से भी क्वेश्चन आता है। देखिए, under this scheme the workshop are divided into three category. तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। वर्कशॉप में जो वर्कर काम करते हैं उनको तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। कभी-कभी देखते होंगे किसी को ज़्यादा इंसेंटिव आया, किसी को कम इंसेंटिव आया, ठीक है। तो उसी, उसके काम के हिसाब से और जिस पद पर काम कर रहा है उसके हिसाब से इंसेंटिव होता है। एक होता है डायरेक्ट वर्कर, ठीक है, डायरेक्ट वर्कर आप देख सकते हैं, डायरेक्ट वर्कर जो डायरेक्ट वर्कर उसको कहा जाता है जो प्रोडक्शन में डायरेक्ट रूप से काम करता है। और वो किसको माना जाता है? Technician one, technician two, technician three और सीनियर टेक्नीशियन, इन सबको डायरेक्ट वर्कर माना जाता है। और इनको जो है बोनस का हंड्रेड परसेंट जो है उसको इंसेंटिव दिया जाता है। जो नियम यही है CLW Chittaranjan जो लोकोमोटिव वर्कशॉप है उसका इंसेंटिव का। तो डायरेक्ट वर्कशॉप उसको कहा जाता है जो प्रोडक्शन में डायरेक्ट रूप से योगदान देता है और उनको हंड्रेड परसेंट जो है इंसेंटिव दिया जाता है। उसमें टेक्नीशियन वन टू थ्री और जो सीनियर टेक्नीशियन जिसको एमसीएम कहा जाता है वो भी आते हैं। दूसरा होता है indirect worker, essential indirect worker होता है, इनडायरेक्ट वर्कर भी होता है, लेकिन दूसरा essential indirect worker. Essential indirect worker उनको कहा जाता है जिनको जो प्रोडक्शन में डायरेक्ट रूप से तो काम नहीं करते हैं, लेकिन जिनका जो है <clears throat> योगदान रहता है इनडायरेक्ट रूप से प्रोडक्शन में, उसी को इसेंशियल इनडायरेक्ट वर्कर कहा जाता है। और इसेंशियल इनडायरेक्ट वर्कर को 80% जितना डायरेक्ट वर्कर्स को इंसेंटिव मिलेगा उसका 80% इसेंशियल इनडायरेक्ट वर्कर को दिया जाएगा। यानी कि अगर डायरेक्ट वर्कर को सौ रुपये अगर मिलते हैं तो ई I W जिसको इसेंशियल इनडायरेक्ट वर्कर कहते हैं उसको एटी रुपीज़ मिलेंगे, ठीक है।
तीसरा क्या है? इनडायरेक्ट वर्कर। इनडायरेक्ट वर्कर होता क्या है? इनडायरेक्ट वर्कर उसको कहा जाता है जो प्रोडक्शन में किसी भी प्रकार से उनका रोल नहीं है, उसी को इसेंशियल इनडायरेक्ट वर्कर कहा जाता है। और ऐसे जो पद हैं उनको कहा जाता है टेक्निकल जो पद है उसमें हेल्पर को इनडायरेक्ट वर्कर माना जाता है। हालांकि हेल्पर बहुत ही अच्छा काम करते हैं और अब टेक्नीशियन के साथ में कंधे से कंधा मिलाकर काम करते हैं, लेकिन उनको इनडायरेक्ट वर्कर माना जाता है। और इंसेंटिव रूल के अनुसार उनको इंसेंटिव नहीं है, लेकिन जो वर्कशॉप्स हैं उसमें जो है ई I W में उसका नाम ऐड करके किसी तरह उसका इंसेंटिव दिया जाता है। तो इस तरह से तीन कैटेगरी में उनको बांटा गया है। और जो होता है वो नहीं देखना है, जो रूल है वही देखना है एग्ज़ाम के व्यू से, ठीक है। ये तो मैं ऐसे ही बोल देता हूँ कि उनको भी किसी तरह से किए के दिया जाता है। तो तीन वर्कर, आप तीन तरह के जो है समझ लिए आपने, direct worker, essential indirect work worker और डायरेक्ट वर्कर, ठीक है। Direct worker, essential indirect worker और इनडायरेक्ट वर्कर। अब देखिए टाइम स्टडी, टाइम स्टडी क्या होता है? टाइम स्टडी का मतलब होता है कि work study means the employee will do a work sixty hours against of eighty hours. मतलब अस्सी घंटा में अगर कोई काम करता है, ठीक है, तो उस काम को सिक्सटी आवर्स में जो काम करने का जो है ना मेजरमेंट किया जाता है, उसको मशीन का स्थिति दिखाया जाता है, मशीन ओल्ड है न्यू है दिखाया जाता है, ठीक है, पूरे तरह से अध्ययन करके चेक किया जाता है, उसी को टाइम स्टडी किया कहा जाता है। और उस टाइम स्टडी में जो काम अस्सी घंटे का है वो काम साठ घंटे में कोई एम्प्लाई कर रहा है कि नहीं, वही देखा जाता है, उसी को टाइम स्टडी करते हैं। और इसमें ये काम उसी अनुसार जो है इंसेंटिव बनता है, जो काम आपने कम कर समय में किया और समय बचाया उसी में इंसेंटिव, उसी घंटे का इंसेंटिव दिया जाता है। तो टाइम स्टडी उसी को कहा जाता है कार्य अध्ययन, ठीक है। आगे देखते हैं, सब ये सब परिभाषाओं से क्वेश्चन आता है, इसलिए इन सब परिभाषाओं को ध्यान रखिएगा। एक्चुअल टाइम, एक्चुअल टाइम क्या होता है? During the work study the time taken to complete a work is called actual time, ठीक है, या ऑब्जर्व टाइम भी इसको कहा जाता है। किसी कार्य को पूरा करने में लगे वास्तविक समय को कहा जाता है ऑब्जर्व टाइम या एक्चुअल टाइम, वास्तविक समय मतलब अस्सी घंटा को ही एक्चुअल टाइम कहा गया है, ठीक है। और इसको जो कर लेगा साठ घंटे में, इसको कहा जाता है टाइम टेकन, ठीक है, टाइम टेकन। और ये सब फार्मूला है, time observe time, actual time, normal time, time taken, इन सबसे फार्मूला बनेगा और बाद में उसका इंसेंटिव कैलकुलेशन में यूज होगा। इसलिए पहले हम आपको सबकी परिभाषाएं बता रहे हैं। अब देखिए normal time, time taken to each task, जो टास्क मतलब होमवर्क, जो काम दिया जाता है उसको टास्क कहा जाता है, ठीक है। तो time taken to each task during time study which does not include any kind of allowances and the task whose rating is eighty means complete is seventy five percent allow allowed time. मतलब टाइम स्टडी के दौरान जो काम अस्सी घंटा में करना था, ठीक है, वो काम साठ घंटा में कर होना चाहिए और उसका सेवेंटी परसेंट होना चाहिए, मतलब अस्सी का सेवेंटी परसेंट साठ है, ठीक है, तो उसी को कहा जाता है सामान्य समय। चलिए आगे देखते हैं। एक्चुअल टाइम में क्या होता है, किसी प्रकार का अलाउंसेस नहीं होता है। बहुत सारे अलाउंसेस भी ऐड होते हैं इंसेंटिव में, जैसे फैटिग अलाउंस होता है, कंटीजेंसी अलाउंस होता है, गेजिंग अलाउंस होता है, बहुत सारे अलाउंसेस भी होते हैं जो कि इसमें ऐड नहीं होता है, जो नॉर्मल टाइम है उसमें ऐड नहीं होता है, सिर्फ जो टाइम सेविंग है वही होता है, ठीक है। अब फॉर्मूला आता है नॉर्मल टाइम। नॉर्मल टाइम का बराबर क्या फार्मूला होता है, उसका मतलब होता है जो नॉर्मल टाइम है उसका बराबर होता है actual time into observe time by rating. और इससे क्वेश्चन भी आते हैं, आगे आपको इसका न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी देखने को मिलेगा इसी वीडियो में। तो नॉर्मल टाइम बराबर था actual time into observe time, बटा में लिखना है एटी। एटी क्या है, जो इंसेंटिव रेटिंग है वही एटी, एटी है। उसके बाद देखिए अलाउड टाइम क्या होता है। Allowed time it is a sum of total normalize time. Total normalize time का योग है। Allowed time are also included in in it to the employee the task has to be completed within the time allowed to earn the bonus. ठीक है, टाइम अलाउड के नीचे जो काम पूरा कर लिया था उसके अंदर में उसके उसी पर उसको जो बोनस मिलता है उसी को अलाउड टाइम कहा जाता है। It is assumed that the employee will complete a operation within seventy five percent of the time. जो मेन टाइम है उसका 75% में उसको काम को कर लिया जाता है और जो बचत होता है उसमें उसको thirty three point three three bonus दिया जाता है, ठीक है, जिसको कि अप्रूव किया जाता है प्रोडक्शन इंजीनियर द्वारा, P P P E production engineer द्वारा अप्रूव किया जाता है, ठीक है। अब देखिए हिंदी में क्या है, स्वीकृत समय। यह सामान्यीकृत समय का योग है और इसे कर्मचारियों को मिलने वाले भत्ते भी शामिल हैं, ठीक है। इसमें जो है जो नॉर्मल टाइम था उसमें भत्ता जो है अलाउंसेस शामिल नहीं था, लेकिन अलाउड टाइम में भत्ता शामिल है, अलाउंसेस शामिल है। बोनस अर्जित करने के लिए कार्य को निर्धारित समय के भीतर पूरा करना होगा। रेलवे क्यों पैसा देगी आपको इंसेंटिव का? जब आप उसका काम कम समय में करेंगे और उसको बचत होगा तभी देगी ना। तो यही कहा गया है कि माना जाता है कि कर्मचारी 75% के भीतर एक काम को पूरा कर लेगा और 33.33 बोनस अर्जित करेगा। इसको प्रोडक्शन इंजीनियर द्वारा अनुमोदित किया जाएगा, मतलब अप्रूव किया जाएगा। आगे देखते हैं, अलाउड टाइम का भी फॉर्मूला होता है। अलाउड टाइम बराबर होता है नॉर्मल टाइम प्लस अलाउंसेस, ठीक है। अलाउड टाइम बराबर होता है नॉर्मल टाइम प्लस अलाउंसेस, और नॉर्मल टाइम में अलाउंसेस नहीं होता है। अब देखिए अलाउंसेस क्या क्या होता है इंसेंटिव के दौरान, जो अलाउंसेस क्या होता है, फैटिग अलाउंस जिसको थकान भत्ता कहते हैं, वो 12.5% होता है, और ये इससे क्वेश्चन भी आता है, इसको ध्यान में रखिएगा। कंटीजेंसी अलाउंस आकस्मिक भत्ता भी होता है 10%, ठीक है।
उसके बाद जो प्रोडक्शन बोनस होता है, ठीक है, वो भी होता है thirty three point three three, यानी कि थर्टी थ्री पूर्णांक वन बाई थ्री लिखा हुआ है, ये होता है प्रोडक्शन बोनस अलाउंस, ठीक है। गेजिंग अलाउंस फाइव परसेंट होता है, ये आपको जानना है। कैसे इंसेंटिव निकलता है वो तुरंत आपको आगे पता चलेगा। पहले जो इसका बेसिक है वो आपको समझना है। इंसेंटिव को समझने के लिए दिमाग बहुत ही शांत रख के वीडियो देखना होगा, इधर उधर का बात ध्यान में आएगा तो आप इंसेंटिव का कैलकुलेशन नहीं सीख पाएंगे, ध्यान रखिएगा। चलिए, टाइम सेव्ड बड़ा होता है allowed time minus time taken. जो अलाउड टाइम होता है और उसमें से टाइम टेकन घटा देंगे तो टाइम सेव्ड होता है। इसका एग्जांपल देखिए, कोई जैसे किसी कोच या वैगन आपके वर्कशॉप में आया, ठीक है, कोच या वैगन आपके वर्कशॉप में आया, पहले इसको जो है देखा जाता है कि इसमें क्या-क्या काम है और उस काम के अनुसार घंटा निर्धारित किया जाता है। मान लिया कि कोच आया या वैगन है, उसमें चार हज़ार घंटा दिया गया इंसेंटिव, ठीक है, चार हज़ार घंटा इंसेंटिव दिया गया, यानी कि इसमें चार हज़ार इसका चार हज़ार घंटा इंसेंटिव दिया गया तो ये सेवेंटी फाइव परसेंट है, ठीक है। और जैसे ही कोच कंप्लीट होगा तो इस चार हज़ार घंटा का इंसेंटिव जितने लोगों ने इसमें काम किया था और जितने जितने घंटे काम किया था उसके अनुसार उसको बोनस मिल जाएगा इंसेंटिव, ठीक है। तो, तो चार हज़ार घंटा अलाउड टाइम हुआ, ठीक है, लेकिन चार हज़ार घंटा यदि अलाउड टाइम हुआ, ये तो टाइम टेकन है जो देता है इतना घंटा वो टाइम टेकन करके ही देता है, अलाउड टाइम अलग से होता है। तो मान लिया कि अलाउड टाइम दस घंटा है और इस काम को हम छः घंटा में पूरा कर लिए, तो जो चार घंटा जो बचा वही हुआ टाइम टेकन, ठीक है, टाइम सेव्ड हुआ। तो टाइम सेव्ड हुआ होता है allowed time minus time taken. छः घंटा में जो काम किया वो टाइम टेकन हुआ, ये हुआ अलाउड टाइम, और चार जो हुआ वो टाइम सेव्ड हुआ। ये आपको समझना है, आगे इसको इसका यूज होगा निकालने के लिए इंसेंटिव में। तो अनुमत समय एक बार हिंदी में समझ लीजिए। अनुमत समय क्या है, या नॉर्मलाइज जो टाइम होता है उसका योग होता है और इसमें भत्ते भी शामिल होते हैं। बोनस अर्जित करने के लिए स्वीकृत समय, ठीक है, अलाउड टाइम जो दिया जाता है के भीतर कार्य को पूरा करना होता है। यह माना जाता है कि 75% समय के भीतर एक ऑपरेशन को पूरा कर लेगा और 33.33 बोनस अर्जित करेगा और प्रोडक्शन इंजीनियर द्वारा ये भी अप्रूव्ड होता है, ठीक है। जो CLW incentive है, चितरंजन लोकोमोटिव पैटर्न का जो इंसेंटिव है, इस इंसेंटिव को this this incentive scheme is also known as the system of payment by result. इसको और एक नाम से जाना जाता है जिसको कहा जाता है the system of payment by result, मतलब पेमेंट रिजल्ट के अनुसार मिलता है। आप एक कोच को कम समय में करके दे दिया तो आप उसका जो घंटा बचा उसी का आपको इंसेंटिव मिला, ठीक है। एग्ज़ाम के व्यू से ही सिर्फ पढ़ाया जा रहा है और ध्यान रखिएगा एक एक पॉइंट को, क्योंकि आप ये थोड़ा भी एक दो लाइन भी मिस हुआ तो आपको वहाँ से कैलकुलेशन समझ में नहीं आएगा। इंसेंटिव इसको स्कीम में भी व्यूड एज ए, इसको इस तरह से भी देखा जाता है विन विन सॉल्यूशन, मतलब है कि स्टाफ और ऑर्गेनाइजेशन के बीच एक इसको लाभकारी समाधान के रूप में देखा जाता है। इसमें दोनों को फ़ायदा है, स्टाफ को फ़ायदा है। स्टाफ को क्या फ़ायदा है? पेमेंट जितना है उससे बढ़ के मिलेगा। दूसरा क्या है फ़ायदा ऑर्गेनाइजेशन को कि काम कम टाइम में एक ही मशीन पर और एक ही वर्कशॉप में, कोई नया चीज़ करने का नहीं है, उसी जगह पे उसको और काम हो जाएगा। आगे देखते हैं, हिंदी में उसको वही कहा जाता है कि इसको जो है विन विन सॉल्यूशन का मतलब हुआ कि इस प्रोत्साहन योजना में रेलवे संगठन और कर्मचारी दोनों के बीच लाभकारी समाधान के रूप में इसको देखा जाता है, क्योंकि इसमें दोनों का फ़ायदा होता है। अब देखिए एग्जाम्पल कैसे इंसेंटिव निकाला जाता है। एक आदमी है, उसका नाम है चंद्र कुमार, ठीक है, सीनियर टेक्नीशियन है mister Chandra Kumar, senior technician was, इसको हिंदी भी किया जाता है, कुछ लोगों को इंग्लिश में प्रॉब्लम होगा तो हिंदी देखेंगे, ठीक है। चलिए, हाँ, mister Chandra Kumar senior technician was included in favour job card, मतलब उनके पास जॉब कार्ड है, ठीक है। जॉब कार्ड का नंबर 68 है, 71 है, 139 है एंड 143 है, ठीक है। ड्यूरिंग पीरियड ऑफ 16 अप्रैल टू 15 मई, 16 अप्रैल से 15 मई दो हज़ार तेईस तेईस के लिए इनके पास ये चार जॉब कार्ड हैं इंसेंटिव का, ठीक है। एक जॉब कार्ड में जितना इंसेंटिव बनेगा, दूसरा में, तीसरा में, टोटल जॉब कार्ड में पूरा महीना जितना जो लिमिट दिया गया है 16 अप्रैल से 15 मई, इसके बीच का जो भी इंसेंटिव बनेगा पूरा ऐड करके उनके महीने के जो सैलरी है उसमें डाल दिया जाएगा। तो पहले देखते हैं कैसे है। In job card, job card में 68 four period, job card number 68 को लेके चलते हैं। ये वाला पहला जॉब कार्ड, एक जॉब कार्ड का समझ लीजिएगा तो सबका सेम ही होता है। तो 68 नंबर जो जॉब कार्ड है उसमें 16 अप्रैल से 19 अप्रैल का बीच का इंसेंटिव उनको दिया गया, 16 अप्रैल से 19 अप्रैल का इंसेंटिव दिया गया। अच्छा, 16 अप्रैल से जो 19 अप्रैल है उस बीच में उन्होंने क्या काम किया, कितने आदमी थे, ये देखिए। There are total of 18 employee, total 18 कर्मचारी थे in this job card. Job card में कितने एम्प्लॉय थे? 18 कर्मचारी थे। Total allowed time for completion of work was 815 hours and 37 minute. Allowed time मतलब टाइम दिया गया कि 815 घंटा और 37 मिनट में इस काम को ख़त्म करना है, ठीक है। टोटल टाइम टेकन बाय 18 employee for completion of work was 548 hours. 548 घंटे में इन्होंने सब लोगों ने मिलकर इस काम को ख़त्म कर दिया, ठीक है। चंद्र कुमार इसमें 35 घंटा का योगदान दिया, तो हमको जिसका निकालना है उसी को पहले देखना है। चंद्र कुमार ने इसमें कितना योगदान दिया? 35 घंटे का योगदान दिया। There are incentive received by mister Chandra Kumar is this job card is calculated as follow. अब देखिए कैसे इनका इंसेंटिव निकलेगा। आप सोचिएगा कि 815 घंटा टोटल टाइम दिया गया और 37 मिनट, ठीक है। इन्होंने टाइम टेकन कितना लिया? टाइम टेकन लिया 548 घंटा। तो 548 में आप 18 लोगों से भाग दे देंगे तो सबका निकल जाएगा, लेकिन ये कैलकुलेशन बहुत गलत है। कैसे? कुछ लोग लीव भी लेते हैं, ठीक है। जब लीव लेते हैं और उस कोच में काम चल रहा है, ठीक है, और उस दौरान आपने लीव, लीव ले लिया तो आपका घंटा तो वहाँ घट गया।
तो लीव जैसे ही इनसे लीव लिया जाता है तो आप देखते हैं कि छुट्टी लेते हैं तो इंसेंटिव कम हो जाता है और उसका इफेक्ट ज़्यादा ही पड़ता है। क्यों ज़्यादा पड़ता है? एक लीव के दौरान जो आपका जेन्युइन जो नॉर्मल जो टाइम था वो आठ घंटा तो आपने दिया नहीं और एक्स्ट्रा टाइम भी नहीं दिया, तो जब इंसेंटिव का कैलकुलेशन होगा तो इसमें ये दोनों आपको घट जाएंगे। इसीलिए आप कभी देखते होंगे कि दो दिन का छुट्टी मारा और चार दिन का इंसेंटिव कट गया, तो यही इसका कारण है। और यही इसका कारण है कि इसमें पैंतीस घंटा लिखा हुआ है, नहीं तो अठारह से भाग देते जितना होता उतना सबका घंटा बराबर होता, लेकिन एक्चुअली ऐसा होता नहीं है। सबसे इसका जड़ है लीव, इसलिए इंसेंटिव के दौरान लीव तो ज़रूरत के पर ही एम्प्लाई लेते हैं। लीव अगर जिसको ज़रूरत पड़ेगा, घर में काम रहेगा तो लीव क्यों नहीं लेगा। चलिए तो इसको हिंदी में समझते पहले क्वेश्चन को, फिर अंग्रेजी में इसको सॉल्व करेंगे। जब जॉब कार्ड में अठारह कर्मचारी है, ठीक है, इस कार्य को पूरा करने के लिए कुल अनुमत समय यानी अलाउड टाइम आठ सौ पंद्रह घंटे और सैंतीस मिनट था, ठीक है। कार्य पूरा करने में सभी अठारह कर्मचारी द्वारा लिए गए कुल समय पाँच सौ अड़तालीस घंटा था, ठीक है, यानी कि इतना घंटा अलाउड टाइम था और इसमें टाइम टेकन इतना हुआ, ठीक है। चंद्र कुमार ने इसमें पैंतीस घंटे काम की, किया। अब जॉब कार्ड में चंद्र कुमार की जो राशि होगी वो कितनी होगी, इसका कैलकुलेशन देखिए। देखिए टाइम सेव्ड, बचाया गया कुल समय, इसको टाइम सेव्ड कहा जाता है। टोटल टाइम सेव्ड बराबर होता है कुल अनुमत समय यानी कि total allowed time minus total time taken, यानी कि जो घंटा पहले दिया गया कि इस काम को सौ घंटे में करना है तो उस काम को आपने पचहत्तर घंटे में पहले पूरा करना है। आपने पचहत्तर में नहीं किया, अस्सी में किया तो ठीक है, जो जो किया उसके अनुसार इंसेंटिव बनेगा। आपने नब्बे में किया तो क्या हुआ, दस घंटा ही बना, तो दस घंटा के अनुसार इंसेंटिव बनेगा। लेकिन आपने इस काम को पैंतालीस घंटे में कर दिया, ठीक है, तो पचपन बना। लेकिन रूल है कि पचास परसेंट से ज़्यादा इंसेंटिव नहीं दिया जाता है, टाइम सेव नहीं होता है। तो ये भी आपको आगे जो ऑब्जेक्टिव पढ़ाएंगे उसमें आपको बताएंगे। तो फिलहाल इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो टोटल टाइम सेव्ड बराबर होता है time, total time allowed minus time taken. Total time allowed कितना है, आठ सौ पंद्रह घंटे सैंतीस मिनट, इसमें से टाइम टेकन हमने पाँच सौ अड़तालीस घटा दिया तो कितना बचा, दो सौ सड़सठ घंटे सैंतीस मिनट, ठीक है। और सैंतीस को मिनट में नहीं रखना है, इसको भी घंटे में चेंज करना है क्योंकि घंटा पर इंसेंटिव निकलता है, ठीक है। तो घंटे में चेंज करेंगे तो इसमें साठ से भाग देंगे सैंतीस में तो पॉइंट सिक्स वन होगा, तो इसके अनुसार हो जाएगा टू दो सौ सड़सठ two sixty seven point six one hour, ये टाइम सेव हो गया। अब एक आदमी का इंसेंटिव निकालने के लिए इंसेंटिव रिसीव का फार्मूला होता है, ठीक है, फार्मूला होता है कि total time saved into individual time save into rate incentive received. हर कर्मचारी का एक रेट होता है इंसेंटिव का, जैसे सीनियर टेक्नीशियन है उसका अलग रेट है, ठीक है, अभी फोर्टी नाइन ऐसे कुछ रुपया है, वो हमेशा बढ़ता रहता है, ठीक है। अभी करेक्ट बोल देंगे, ये वीडियो छः महीने साल भर देखिएगा फिर चेंज हो जाएगा तो लोग बोलेंगे ये गलत हो गया। इसलिए हर कर्मचारी का एक रेट फिक्स होता है। जो टेक्नीशियन वन होते हैं उसका एक घंटे का क्या रेट है, जो टू हैं थ्री हैं, सबका एक एक घंटे का रेट होता है। तो उसका तो फार्मूला क्या है कि पहले टाइम सेव निकाल लेंगे, अलाउड टाइम में से टाइम टेकन करके टाइम सेव निकाल लेंगे। उसके बाद फॉर्मूला जो है इंसेंटिव रिसीव्ड क्या होगा, total time saved into individual time, मतलब उसका खुद का कितना घंटा था, पैंतीस घंटा था चंद्र कुमार का था ना, पैंतीस घंटा, देखिए पैंतीस घंटा इन्होंने लिया था, तो टोटल टाइम हो गया दो सौ सड़सठ पॉइंट सिक्स वन घंटा गुना पैंतीस और गुना जो इसका रेट है इंसेंटिव का सीनियर टेक्नीशियन का forty nine point six five, ठीक है। और इसको अगर गुना करेंगे, कैलकुलेशन करेंगे तो पूरा आएगा आठ सौ अड़तालीस पॉइंट सिक्स थ्री, यही इंसेंटिव हो गया, ठीक है। आठ सौ अड़तालीस पॉइंट सिक्स थ्री जो रुपये हो गए वही इंसेंटिव हो गया। इसी तरह अगला जो जॉब कार्ड है, जो इकहत्तर नंबर जॉब कार्ड है, हमने तीन चार जॉब कार्ड का बताया था, उसमें भी सेम सोल्यूशन है। और इसको आप जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए और खुद सॉल्व करने का सोचिए, ठीक है, इसको खुद सॉल्व करने का सोचिए। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। ये भी देखिए कुछ अलग प्रकार का है, इंसेंटिव में कुछ अलग अलग प्रकार के भी क्वेश्चन आएंगे। ये इसमें क्या है कि time taken by a squad बारह सौ बीस hours and allowed time is सत्रह सौ उनहत्तर hours, the then incentive percentage of the squad. एक दल मतलब एक यूनिट जो है, एक दल, जैसे कोई भी वर्क काम करते हैं तो अकेला वेल्डर या कटर कुछ नहीं कर सकता है और ना ही फिटर कुछ कर सकता है, ना ही सुपरवाइजर जे एस एस सी कर सकता है। एक यूनिट होता है, एक दल होता है, ठीक है, तो सब मिल के उस काम को करते हैं। जैसे चंद्र कुमार ने अठारह आदमी के साथ काम शुरू किया था, तो इसी तरह ये भी है, लेकिन थोड़ा चेंज है क्वेश्चन। तो इसमें क्या है कि इन्होंने क्या किया, स्क्वाड इतना अलाउड टाइम, ये अलाउड टाइम है बारह सौ बीस घंटा अलाउड टाइम है, और इतना ये अलाउड टाइम, ये सत्रह सौ उनहत्तर अलाउड टाइम है और बारह सौ बीस घंटे में इन्होंने कंप्लीट कर लिया, तो ये हो गया टाइम टेकन, ठीक है, और ये अलाउड टाइम हो गया। तब इसको इंसेंटिव परसेंटेज निकालना है, तो कैसे निकालेंगे इंसेंटिव परसेंटेज बड़ा होता है allowed time minus time taken into hundred by time taken, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन रहेगा तो ऐसे सॉल्व कीजिएगा। तो अलाउड टाइम कितना है सत्रह सौ उनहत्तर आवर्स और टाइम टेकन है बारह सौ बीस आवर्स, और गुना सौ करेंगे और बटा में लिखेंगे टाइम टेकन। इसको सॉल्व कीजिएगा तो फोर्टी फाइव आएगा और यही फोर्टी फाइव इसका आंसर होगा, ठीक है। तो इंसेंटिव परसेंटेज हुआ, ये इंसेंटिव परसेंटेज निकालने के लिए आएगा तो इस तरह से इंसेंटिव परसेंटेज निकालेंगे। एक और टाइप का इंसेंटिव आपका क्वेश्चन आएगा, तो इसमें लिखा रहेगा कि रेटिंग आपको दिया रहेगा, ऑब्जर्व टाइम दिया रहेगा, ठीक है, और नॉर्मलाइज टाइम पूछेगा। तो नॉर्मलाइज टाइम का भी एक फार्मूला होता है कि एक्चुअल टाइम या ऑब्जर्व टाइम दोनों सेम ही होता है, एक्चुअल टाइम या observe time into observe rating, ठीक है, और बाटे में लिखना है एटी, मीन्स इंसेंटिव जो रेटिंग है वो। तो इस तरह के क्वेश्चन आएंगे तो इसको देखिए कैसे सॉल्व किया जाता है। लिख-, लिखा हुआ है कि रेटिंग एटी है, ठीक है, और ऑब्जर्व टाइम फिफ्टी मिनट्स है, तो जो ये नॉर्मलाइज टाइम है वो कितना है और मिनट में ये भी पूछ रहा है।
तो इसको घंटे में चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि खुद मिनट में पूछ रहा है। तो नॉर्मल जो एक्चुअल टाइम है वो फिफ्टी दिया हुआ है और जो ऑब्जर्व रेटिंग है वो एटी दिया हुआ है और जो डिवाइडेड बाय ऑब्जर्व जो रेटिंग होता है उसी से करना है। इसको सॉल्व करेंगे तो फिफ्टी आएगा और यही इसका आंसर होगा। इस तरह से इंसेंटिव के जो है कई प्रकार के हमने आपको बताया। और अब देखिए इंसेंटिव का मिसयूज भी है। इंसेंटिव का मिसयूज क्या है कि डी डब्ल्यू में है, डायरेक्ट वर्कर में, ठीक है, और ई I W वाले को डी डब्ल्यू में शो कर दिया जाता है, ठीक है, या I W indirect worker को डी डब्ल्यू में शो कर दिया जाता है। तो इस तरह का इंसेंटिव का मिसयूज किया जाता है। उसके बाद क्या है, penalty for excessive idle time not imposed, मतलब पेनाल्टी जो एक्सेसिव टाइम जो होता है जिसमें कि सुपरवाइज़र के जो कटिंग होते हैं इंसेंटिव, उसको नहीं ऐड किया जाता है, ये इसका मिसयूज है। Not revise to introduction new machine, जैसे न्यू मशीन आया तो इसको रिवाइज करना है, ये टाइम जो एक्चुअल टाइम है उसको चेक करने के लिए न्यू मशीन। जैसे ही ए, हमने आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि जैसे ही कोई चेक जांच होता है कि किस काम को कितना घंटे में करना है, तो उसमें मशीन का भी जांच होता है, बिजली की स्थिति, रहने का, बैठने की स्थिति, काम करने का जगह पूरा ऑब्जर्व करके तब उसका जो है रेट फिक्सिंग किया जाता है, मतलब उसका जो टाइम निकाला जाता है, अलाउड टाइम, टाइम टेकन, ये सब। तो उसमें प्रॉपर ढंग से काम नहीं किया जाए, ये भी इसका मिसयूज है। Outturn of one one month shown in another, मतलब कोई कोच में एटी परसेंट नाइन्टी परसेंट काम हो गया है, टेन परसेंट काम बचा हुआ है और इंसेंटिव का जो डेट है उस डेट से दो दिन तीन दिन ज़्यादा लग गया, तो क्या करते हैं उस कोच को इसी महीने में दिखा देते हैं। क्यों? क्योंकि इस महीने में इंसेंटिव बन जाएगा। ये इसका मिसयूज है। उसके बाद है कि more than one job card issued at a time, एक टाइम में एक आदमी को एक से ज़्यादा जॉब कार्ड इशू करना, ये भी इसका मिसयूज है। तो इस तरह के इस इंसेंटिव के कुछ मिसयूज भी हैं और उम्मीद है कि इंसेंटिव मोटा मोटी आपने समझ लिया होगा। अब जैसे ही आपको ऑब्जेक्टिव मिलेगा तुरंत उसको आप सॉल्व करेंगे और मेरा यही उद्देश्य है कि पहले आपको समझाना और बाद में आपको ऑब्जेक्टिव की तरफ लाना। और ये ऑब्जेक्टिव जो है पूरे भारत में आपको कहीं भी इंसेंटिव से रिलेटेड MCQ मिलने वाला नहीं है। जैसे कि वंदे भारत भी हमने बनाया था तो बोला था कि इसका MCQ आपको पूरे भारत में कहीं नहीं मिलेगा और भारत के मटेरियल को ही पढ़ना है, विदेश में हम लोगों को जाना नहीं है। तो चलिए पहले से शुरू करते हैं। पहला जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है इसमें लिखा हुआ है कि in CLW pattern of incentive scheme employee are categorised in, मतलब कितने कैटेगरी में इसको बांटा गया है। तो आपको हमने बताया कि तीन कैटेगरी में होता है। पहला होता है डायरेक्ट वर्कर, दूसरा होता है ई I W यानी इसेंशियल इनडायरेक्ट वर्कर, और तीसरा जो होता है वो डायरेक्ट वर्कर होता है जिसको कि इंसेंटिव नहीं दिया जाता है। डायरेक्ट वर्कर को हंड्रेड परसेंट होता है और इनडायरेक्ट वर्कर को, जो इनडायरेक्ट वर्कर होते हैं उसको डायरेक्ट वर्कर का एटी परसेंट दिया जाता है। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। दूसरा क्या है, In C N W pattern of incentive scheme minimum percentage of incentive bonus earn by a worker within normal ability, minimum यही है thirty three point one three percent, यानी कि थर्टी थ्री पूर्णांक ऐसे ये लिखा हुआ है, ठीक है, ये टाइपिंग में नहीं आ पाया होगा, ठीक है, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। सिक्सटी परसेंट समय में काम करना है और thirty three point three three incentive, seventy five percent time में काम करना है हंड्रेड परसेंट के टाइम को, और thirty three point three three incentive earn करना है। तीसरा नंबर क्वेश्चन है total work is measured by, total work जो है मेथड ऑफ स्टडी, ठीक है, वर्क मेजरमेंट हमने आपको बताया कि जो टाइम का जो स्टडी किया जाता है कि एक कोई काम करा करा के चेक किया जाता है, काम करवा के, ठीक है, कि ये काम को कितना समय में नॉर्मल आदमी कर सकता है, ठीक है, उसके बाद उसको उसका सेवेंटी फाइव परसेंट टाइम के अनुसार उसको फिक्स किया जाता है, और जो टाइम नॉर्मल टाइम जो होता है वो हुआ अलाउड टाइम, और जो बाद में जो टाइम फिक्स किया जाता है उसको टाइम टेकन बोला जाता है। तो तीन का हो जाएगा सी। चार नंबर क्वेश्चन देखिए, in C N W incentive scheme basic wages to staff, basic wages जो है वो गारंटी रहता है, मतलब कभी सुने हैं कि उसको इंसेंटिव नहीं आया लेकिन सैलरी से भी दो हज़ार कट गया, ऐसा नहीं होता है। कुछ नहीं होगा तो जो बेसिक वेजेस जो है, जो सबको सैलरी बनती है उतना ज़रूर आएगा। ये C N W C L W incentive की ये खासियत है कि कुछ लॉस नहीं हो सकता है इसमें, तो यही इसका आंसर है सी। आगे देखते हैं question number five, in C N C L W incentive scheme the ceiling limit of profit is fixed at पचास परसेंट जो सीलिंग लिमिट है वो फिक्स है, इससे ज़्यादा सीलिंग लिमिट किसी को नहीं दी जाती है, ठीक है। आगे देखते हैं, in I C F ceiling limit on profit is fixed at, ये भी पचास परसेंट ही होगा क्योंकि किसी को इससे ज़्यादा दिया ही नहीं जाता है तो पचास परसेंट ज़्यादा कैसे होगा। आगे देखते हैं, allowed time fixed of allowances, allowed time में जो है इंक्लूड रहता है, जो अलाउंसेज है उसमें इंक्लूड रहता है अलाउड टाइम में, तो ये इसका आंसर डी हो जाएगा। हमने अभी आपको बताया था अलाउड टाइम फार्मूला में बताया था कि नॉर्मल टाइम प्लस अलाउंसेज होता है, ठीक है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। और ये फार्मूला अगर याद रहेगा तो वैसे भी इसका आंसर आपको याद रहेगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, आइडियल टाइम, एक निष्क्रिय समय भी होता है। जैसे देखिए वर्कर तो पहुंच गए लेकिन बिजली नहीं है तो कैसे काम करेंगे, मशीन जो है रिपेयर हो रहा है तो काम नहीं कर पाएंगे, लैक ऑफ मटेरियल, मटेरियल का अभाव है, नहीं है मटेरियल, आपको हेड स्टॉक लगाना है, हेड स्टॉक के लिए जो प्लेट्स है वो नहीं है, हेड स्टॉक नहीं है, उसमें बीट लगाना है वो नहीं है, कुछ नहीं है, तो कैसे लगाएंगे, नहीं लगाएंगे। लैक ऑफ टूल्स, टूल्स नहीं है, ठीक है, अब आपके पास वेल्डिंग का जो है होल्डर नहीं है तो कैसे लगाएंगे।
वेटिंग फॉर वर्क, वर्क के लिए आपको वेट करना पड़ रहा है, मतलब रुकिए काम करिएगा, रुकिए काम करिएगा, ऐसे में आपको जो है इसको निष्क्रिय समय कहा जाता है, आइडियल टाइम कहा जाता है। क्रेन अंडर रिपेयर, आपको ये सामान क्रेन से यहाँ से वहाँ ले जाना है, उसके बाद काम करना है तो रिपेयर में तो भी नहीं होगा। मिसलेनियस और भी कुछ ऐसे हो सकते हैं, तो इसको आइडियल टाइम कहा जाता है, मतलब निष्क्रिय समय कहा जाता है। इसमें कौन-कौन जो है शामिल होते हैं इतना हमने आपको बता दिया, ठीक है। Man machine both are ideal, इसमें मैन मशीन दोनों, मैनो अगर आपके मैन भी काम करने के लिए तैयार हैं लेकिन कुछ सामान नहीं है तो वो भी जो उस समय निष्क्रिय में गिनती आएंगे, तो आठ का हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, the preparation time is added for, तैयारी का समय जो है एडेड फॉर जाता है बैच क्वांटिटी, इसका आंसर सी हो जाएगा बैच क्वांटिटी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, preparation time is given to, preparation time की तो कलेक्ट रॉ मटेरियल, ठीक है, इसमें प्रिपरेशन टाइम में ये भी दिया जाता है, to change tool, tools, to collect drawing, ये सब उसमें ऑल ऑफ the above है कि जो प्रिपरेशन टाइम इसमें जो है दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, dash are basic documents on the basic of which incentive bonus is calculated, मतलब जो इंसेंटिव का कैलकुलेशन किया किया जाता है उसके बेस बेसिकल जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स है वो क्या है, तो क्या है, यह है बी और सी। बी में क्या है स्क्वाड कार्ड, ठीक है, और सी में क्या है जॉब कार्ड, ये दोनों आपको रहने बुनियादी जो दस्तावेज हैं वो है। बारह नंबर देखिए, after commencement and till completion of job the job card should remain. देखिए जॉब शुरू होने के बाद और पूरा होने तक जॉब कार्ड कहाँ रहेगा, टीबीसी के पास रहेगा, ठीक है। टीबीसी आपके सारे जो क्लर्क हैं वो जहाँ जहाँ इंसेंटिव मिलता है वहाँ टीबीसी जरूर होंगे। आगे देखते हैं तेरह, all complete job squad card should be sent to incentive bonus section within, जो जितने भी इंसेंटिव बोनस के जो जॉब कार्ड हैं वो अड़तालीस घंटे के अंदर जो है भेज दिए जाएंगे, ठीक है, फोर्टी एट आवर्स। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, in a job card the allowed time is calculated for, job card में जो अलाउड टाइम है वो क्वांटिटी पास्ड होता है, क्वांटिटी पास्ड, ठीक है। आगे देखते हैं question number fifteen, quality and quantity in a job card certified by inspector होता है, इंस्पेक्शन का वही सर्टिफाइड करता है क्वालिटी और क्वांटिटी। पंद्रह का हो जाएगा बी। सोलह देखिए, the percentage of incentive bonus is percentage dash on dash, मतलब जो प्रोत्साहन बोनस की राशि है वो time saved and time taken पर दिया जाता है, ठीक है, टाइम सेव्ड और टाइम टेकन। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, the allowed time is comprising of, allowed time जो है Time per piece multiple with the quality passed, preparation time per batch, extra time as per extra time card. इसका आंसर हो गया D, all of the above. Question number अठारह देखिए, in C N W pattern of incentive scheme losses during any particular month are adjustable against the profit of. जो कोई भी जो ये हमने आपको बताया कि कुछ भी इंसेंटिव से रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट्स है या कैलकुलेशन है, या तो उसी महीने में या उसी साल में उसको कंप्लीट करना चाहिए, नहीं कि अगले साल में उसको टाल देना चाहिए, ठीक है। तो इसका यही है। आगे देखते हैं जो लॉस हुआ है या इनकम हुआ है उसका। In CLW pattern of incentive scheme it is expected that the average worker will complete an operation in, आपको बताया कि 75% जो है टाइमिंग में इसको कंप्लीट करना है। उसके बाद 20 नंबर देखिए, in C N CLW pattern of incentive scheme junior engineer are categorize है। जूनियर इंजीनियर जो है इसेंशियल इनडायरेक्ट वर्कर में गिना जाता है। अभी हम आपको इसेंशियल इनडायरेक्ट वर्कर नहीं बताया, ठीक है, आपको इसेंशियल इनडायरेक्ट देखना है। देखिए इसमें क्या होता है, इसेंशियल इनडायरेक्ट वर्कर में क्रेन ड्राइवर आते हैं, गनर आते हैं, रिगर्स आते हैं। देखिए यहाँ लिखा हुआ है क्रेन ड्राइवर, गनर और रिगर्स, ठीक है, और JE भी आते हैं, JE भी लिखा हुआ है। ये सब आते हैं इसेंशियल इनडायरेक्ट वर्कर्स में। चलिए 20 नंबर क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे थे। हम्म, चलिए 21 नंबर जो क्वेश्चन है, 21 नंबर है essential indirect worker will earn. जो इसेंशियल इनडायरेक्ट वर्कर है वो कितना अर्न करेंगे, तो आपको मालूम है कि डायरेक्ट वर्कर का जो डायरेक्ट वर्कर है उसका 80% अर्न करेंगे, ठीक है। 21 का हो जाएगा ए। 22 देखिए, इनडायरेक्ट वर्कर will earn, जो इनडायरेक्ट वर्कर है उनको नो बोनस, ठीक है। उसके बाद 23 देखिए, senior section engineer supervisor supervising incentive section will be paid a monthly bonus of. जो सीनियर सेक्शन इंजीनियर है एस एस ई, उनको 15% बेसिक पे का, और उनको छुट्टी भी से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, जितना बेसिक है उसका 15% इंसेंटिव बनते रहेगा। तो 23 का हो जाएगा बी। 24 देखिए, the payment of bonus to direct worker is made on the basic of. जो डायरेक्ट वर्कर हैं उनको किस आधार पर, नेट टाइम, नेट टाइम सेव्ड के आधार पर उनको मिलता है, आप जानते हैं। अभी हमने आपको कैलकुलेशन करके एक बताया भी था मैथ इसका। 25 देखते हैं, over time booking in section under incentive scheme. Incentive जहाँ स्कीम है वहाँ ओवर टाइम अलाउड नहीं है, इसका हो जाएगा सी।
इसका छब्बीस देखिए, idle time can be booked an account of, और नाइट अलाउंस वहाँ अलाउड है, ठीक है, नाइट अलाउंस को ध्यान में रखना है, नाइट अलाउंस अलाउड है, ओवर टाइम अलाउड नहीं है। ट्वेंटी सिक्स देखिए, idle time can be booked on account of, idle time जो होता है पावर फेलुअर, ठीक है, लैक ऑफ मटेरियल हमने आपको बताया अभी, मशीन ब्रेकडाउन मतलब ख़राब हो गया है, तो इस पूरे जो इसमें है वो आइडियल टाइम में आते हैं। इसका आंसर हो जाएगा D, all of the above. Twenty seven देखिए, if idle time of direct worker exceed पंद्रह परसेंट, यदि डायरेक्ट वर्कर है और पंद्रह परसेंट से ज़्यादा इसका समय ख़राब हो गया, आइडियल टाइम मतलब निष्क्रिय समय हो गया, तो क्या होगा, इंसेंटिव जो है नहीं मिलेगा एसएससी को। जैसे ही निष्क्रिय समय होगा तो इंसेंटिव कटेगा किसका, एसएससी का। लेकिन इसका मिसयूज होता है क्योंकि एसएससी का पेमेंट नहीं कटता है और कुछ इसका शो नहीं किया जाता है आइडियल टाइम का। आगे देखते हैं, if idle time of direct worker is two percent and above and below पाँच परसेंट, मतलब दो परसेंट से पाँच परसेंट अगर आइडियल टाइम हो गया है, निष्क्रिय समय हो गया है, टाइम बर्बाद हो गया है किसी कारणवश, तो ten percent bonus deducted from S S C, S S C के इंसेंटिव से टेन परसेंट बोनस काट लिया जाएगा, ठीक है। और ये सब आपको आंकड़ा याद रखिएगा, इधर टू परसेंट, इधर फाइव परसेंट, इधर टेन परसेंट, ठीक है। इससे क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखिए, if the idle time of direct worker is five percent and above and below पंद्रह परसेंट, मतलब पाँच से लेकर पंद्रह परसेंट तक आइडियल टाइम निष्क्रिय समय है, तो बीस परसेंट बोनस जो है काट लिया जाएगा एस एस सी का। तीन नंबर क्वेश्चन देखिए, the amount of incentive bonus of direct worker shall be chargeable to, जो इंसेंटिव बोनस जो है डायरेक्ट वर्कर का वो क्या है, जॉब कंसर्नेट पर है, तो जॉब कंसर्नेट, जॉब कंसर्नेट, ठीक है, इसका आंसर याद रखिएगा, जॉब कंसर्नेट। इकतीस देखिए, the amount of incentive bonus of essential indirect worker, ठीक है, जिसमें क्या आता है, क्रेन ड्राइवर आता है, गनर आता है, रीगर आता है, जेई आता है, shall be chargeable of shop on cost, ठीक है, इस पर प्रभार होगी ई I W का, इस पर प्रभार होगा, और जो डी, डी डब्ल्यू है उनका होगा ऑन जॉब कंसर्न, याद रखिएगा। Question number thirty two, group incentive scheme is aimed at, group incentive जो स्कीम है उसका लक्ष्य क्या है, उसका उद्देश्य क्या है, इम्प्रूव क्वालिटी, ठीक है, रिड्यूस्ड एब्सेंटिज्म, मतलब जो एब्सेंट रहते हैं ना, छुट्टी मारते हैं, उसको कम किया जाए, improve man power ratio, man power, अब जब आदमी को तेज़ी से काम करने का आदत ही हो जाएगा तो हमेशा तेज़ी से ही काम करेगा, इसलिए इसको पावर रेशियो को भी इम्प्रूव करता है ये इंसेंटिव स्कीम। इसका डी हो जाएगा all of the above.
क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिए, in group incentive scheme the incentive is linked with some, जो है Group incentive scheme, अभी जी I S से क्वेश्चन आ गया, जी I S यानी Group incentive scheme. तो Group incentive scheme में क्या है कि फिजिकल आउटपुट अटेंडेंस दोनों को जुड़ा हुआ है इसमें, फिजिकल आउटपुट और अटेंडेंस। इसके बाद हम पीडीएफ जो बनाएंगे, इसके बाद तो नहीं बनाएंगे, लेकिन आने वाले समय में Group incentive का भी पीडीएफ बना के आपको दिया जाएगा। देखिए पीडीएफ बनाने के लिए काम करना पड़ता है और रेगुलर काम करना होता है, बहुत स्टडी करना होता है, तब जाके जो है इसका होता है, बनता है। क्योंकि रेलवे मैं नहीं हूँ, हम तो उसका जो है एक सिपाही है, ठीक है। और उन्होंने जो नियम बनाया है उसी को नियम एग्जाम में, एग्जाम में कौन-कौन से पूछे जाएंगे, ऐसा दिमाग लगाना पड़ता है, सोचना पड़ता है कहाँ से कहाँ सूचना आ सकते हैं और आपके लिए बनाना पड़ता है, तो इसमें टाइम लगता है। पीडीएफ जो है इसका प्राप्त कर लीजिएगा, लेकिन ये जो पीडीएफ हैं जो वर्कशॉप से रिलेटेड हैं, जो हमसे जुड़े हुए हैं, सिर्फ उन्हीं को मिलेगा। जो सी एन डब्ल्यू वाले के लिए कोई बेनिफिशियल नहीं है, ठीक है। सी एन डब्ल्यू वाले इसको लेके कहीं कहीं वहाँ से क्वेश्चन आता भी नहीं है, तो सिर्फ वर्कशॉप से रिलेटेड जो हैं जुड़े हुए हैं सिर्फ वही लेंगे। AWM I ए या AME पोस्ट के लिए जो जुड़े हुए हैं वो भी ले सकते हैं, तो उनको भी ज़रूरत का ये चीज़ है, ठीक है। ले लेने के लिए आप मैसेज कर दीजिएगा कि जो इंसेंटिव का नया पीडीएफ बनाया है वो मुझे दे दीजिए, और जो नए लोग हैं उनके लिए लास्ट में बताया जाए कैसे ये पीडीएफ मिलेगा। जो पहले से रोल नंबर ले चुके हैं उनको मिल जाएगा, ठीक है। और ध्यान से पढ़िएगा, इंसेंटिव से क्वेश्चन जो है ज़रूर आते हैं वर्कशॉप में, अगर यदि आप हैं तो, तो एक एक क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। जितना इसमें क्वेश्चन ऐड किया गया है उससे बाहर आपको क्वेश्चन नहीं पूछेगा, ठीक है। इतना क्वेश्चन सोच सोच के इसमें ऐड किया गया है। चलिए चौंतीस में क्या है, in group incentive scheme the, अब देखिए मैथ वाला आंकड़ा तो सेम नहीं आएगा, लेकिन उससे संबंधित मिलता जुलता आ जाएगा, तो आप फॉर्मूला याद रखिएगा, सॉल्व करने का तरीका याद रखिएगा, तो कोई भी डिजिट वहाँ देगा आप उसको सॉल्व कर लीजिएगा। In group incentive scheme the employee are categorize as, जो Group incentive scheme है उसमें प्रोडक्शन शॉप, ठीक है, सपोर्ट शॉप और सपोर्टिंग डिपार्टमेंट होता है, जैसे इसमें होता है D W E I W, ठीक है, तो उसी तरह उसमें इस तरह से कैटेगराइज किया गया है, production shop, support shop, support department, और सबका परसेंटेज बनाया गया है, ठीक है। इसमें हंड्रेड, एटी, फिफ्टी ऐसे बनाया गया है, जो कि आगे क्वेश्चन में आएगा, ठीक है। इसका आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखिए, in group incentive scheme the employ in production shop will be earn, जो प्रोडक्शन शॉप में होंगे उनको हंड्रेड परसेंट इंसेंटिव, ठीक है। उसके बाद group incentive scheme the employ support will earn, support shop, support shop में है तो एटी परसेंट, ठीक है।
इन जी I S यानी Group Incentive Scheme, अगर इसमें एम्प्लॉय सपोर्ट डिपार्टमेंट में है तो उनको फिफ्टी परसेंट, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस, Group Incentive Scheme does not cover, क्या है, क्या नहीं कवर करता है? Skilled staff, unskilled staff, supervisors, ये सबसे उसको कोई मतलब नहीं है, ठीक है। जो आपको कैटेगराइज किया गया है, अभी हमने आपको जो ऊपर का ऑब्जेक्टिव बताया उसी से संबंधित है, इसका आंसर डी हो जाएगा। थर्टी नाइन देखिए, when compare to CLW pattern of incentive scheme in Group Incentive Scheme, दोनों को कंपेयर करेंगे तो क्या इसमें निकलेगा? तो डॉक्यूमेंटेशन जो है लेस है, किसमें? Group Incentive Scheme में डॉक्यूमेंटेशन बहुत लेस है, कम है, तो थर्टी नाइन का हो जाएगा ए। कागज़ पत्तर का कम व्यवहार है, इसमें देखते हैं जॉब कार्ड, तो कोई पी से अप्रूवल लेना है तो कितना घंटा है, टाइम टेकन है, ये सब बहुत सारा इसमें प्रोसेस है। उसके बाद देखिए forty number question, in Group Incentive Scheme there are deduction against quality factor, ठीक है, एक्सेस डिटेंशन, ये दोनों में जो है कटौती होती है, बोथ ए एंड बी, ठीक है। ग्रुप इंसेंटिव में रूल है कि यदि आपने कोच बनाया है और किसी बार कारण से ये डैमेज हो गया तो ये कोच दो महीने बाद भी अगर कोच कहीं चली गई है तो उसके बाद भी आपका जो है पैसा वहाँ से इंसेंटिव का कट जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखिए, एक्सपेंड पीसीओ, पीसीओ का जो है ये सब इंसेंटिव से रिलेटेड ही है, ये प्रोडक्शन कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन है, ये पीसीओ का फुल फॉर्म होता है और हर वर्कशॉप में पीसीओ होता है। There the three wings of PCO, planning, rate fixing, inspection and progress, जो है थ्री विंग्स है ये उसका। पहले है प्रोग्रेस ऑफिस, ठीक है, उसके बाद प्लानिंग ऑफिस जिसमें दो आते हैं, ड्राइंग ऑफिस और रेट, रेट फिक्सिंग, और तीसरा है इंस्पेक्शन। सब याद रखिएगा। आगे देखते हैं question number forty three, percentage of fatigue allowance provide in the allowed time. अब आप देखिए फैटिग अलाउंस आपको मैंने बताया ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट है, अब उसको ऐसे लिखा हुआ है बारह पूर्णांक एक बटे दो, तो इसका बी हो जाएगा फोर्टी फोर। देखिए परसेंटेज ऑफ कंटीजेंसीज, ठीक है, आकस्मिक भत्ता जो है टेन परसेंट होता है। उसके बाद देखिए परसेंटेज ऑफ हाँ प्रोडक्ट, प्रोडक्शन बोनस, ठीक है, थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री होता है। उसके बाद फोर्टी सिक्स देखिए, dash percent of gauging allowance provide in allowed time, मतलब गेजिंग अलाउंस पूछता है तो पाँच परसेंट होता है। फोर्टी सेवन देखिए, ceiling limit of profit is fixed पचास परसेंट है, ठीक है, इससे पहले भी ये क्वेश्चन आ चुका है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखिए, supervisor and E I W are eligible for eighty percent. Supervisor कौन, सिर्फ जे ई एस एस सी नहीं, डायरेक्ट वर्कर का एटी परसेंट इसको मिलता है। ई I W तो आप जान गए essential indirect worker, D W हुआ डायरेक्ट वर्कर और I W हुआ इनडायरेक्ट वर्कर। तो लिख दिया था कि आपको ध्यान से निकल जाएगा, तो दोबारा आप इसको देख लेंगे। Name the classification made of the artisan under incentive, D W, E I W, I W, तीन कैटेगरी में बांटा गया है, ठीक है। आगे देखते हैं पचास, In yardstick of measurement of work, कार्य के मापन का पैमाना क्या है? टाइम है, ठीक है। पचास क्वेश्चन हो गए हैं, ठीक है। और जो नए लोग हैं इंसेंटिव से रिलेटेड ये पीडीएफ लेना चाहते हैं तो ऐसे ऐसे बहुत सारे पीडीएफ आपको महत्वपूर्ण पीडीएफ जो है, यदि सी एन डब्ल्यू में काम करते हैं तो भी, कैरेज वर्कशॉप में काम करते हैं तो भी, वैगन वर्कशॉप में काम करते हैं तो भी, सबके लिए ये इंपॉर्टेंट है। सिर्फ सी एन डब्ल्यू वालों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि सी एन डब्ल्यू में ये यहाँ से इंसेंटिव से कोई क्वेश्चन नहीं बनता है। तो जो नए लोग हैं पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जो वीडियो बनाया जाता है यदि आप सब्सक्राइबर रहेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत जाएगा। बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी वीडियो बने उसका जो है नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए। तो हमसे जुड़ने के लिए हमारा व्हाट्सअप नंबर सबसे पहले आपको चेक कर, सेव करना होगा, eight one two one three nine zero nine eight one two one three nine zero nine one six, ठीक है। इस नंबर पर आपको व्हाट्सअप सेव करना होगा। व्हाट्सअप में ही आपको डीपी लगा हुआ, उसमें पूरा मटेरियल का लिस्ट लगा हुआ है। मटेरियल इतने बने हैं कि बहुत सारे लिस्ट में है भी नहीं, ठीक है। तो कहने का सिर्फ यही है कि जितने आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन जहाँ जहाँ टॉपिक से आते हैं, लगभग पचास से भी ऊपर टॉपिक्स हैं, उन सारे टॉपिक्स का बोथ लैंग्वेज में आपको मटेरियल उपलब्ध कराया जाएगा। और रिकॉर्डेड जो क्लास चलते हैं अलग से उसका भी लिंक दिया जाएगा, ठीक है। अलग से एक फ़ोन नंबर दिया जाएगा, कुछ प्रॉब्लम होता है तो सोल्यूशन के लिए। उसके बाद आपको एक टेस्ट सीरीज़ के लिए रोल नंबर दिया जाएगा। यहाँ टेस्ट सीरीज़ भी चलता है और हर संडे टेस्ट होता है, ठीक है। टेन सेट प्रीवियस पेपर आपको दिया जाएगा, लेटेस्ट जो टेस्ट पेपर होंगे वही दिया जाएगा। और टेस्ट की खासियत यही है कि हर टेस्ट जो है प्रीवियस पेपर से होता है, या तो सी एन डब्ल्यू का क्वेश्चन होगा या किसी वर्कशॉप का क्वेश्चन होगा, JE का क्वेश्चन होगा। इन सब क्वेश्चनों से टेस्ट किया जाता है। क्वेश्चन को दोनों लैंग्वेज जैसे ये टाइप करके बनाया गया है दोनों लैंग्वेज में, उसी तरह क्वेश्चन भी बोथ लैंग्वेज में बनाया जाता है और उसको टेस्ट लिया जाता है और बाद में उसको याद करवाया जाता है क्वेश्चन, ठीक है। बार बार उसको टेस्ट का एक बार क्वेश्चन का आंसर दिया जाता है, फिर दोबारा उसको प्रिंट करके आंसर दिया जाता है, उसके बाद उसको वॉल्यूम में सजा के दिया जाता है। बार बार आपको याद करने के लिए ये सब किया जाता है। तो ऐसी तैयारी चलती है। पे करना है सिर्फ तीन हज़ार रुपया, ठीक है। पूरा मटेरियल जितना भी बोला हमने उस सब का टेस्ट का अलग से चार्ज लगता है वन हंड्रेड पर मंथ, ठीक है, वन हंड्रेड पर मंथ, ठीक है। तो आगे का जो क्वेश्चन है वो आप यहाँ से पीडीएफ परचेज करके आप ले सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।